हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 26 अप्रैल से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी pdf डाउनलोड करनी है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसकी pdf डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में इफ्को ने किस राज्य में दूसरा ऑक्सीजन प्लांट लगाने का आदेश दिया है? ऑप्शन नंबर ए है उत्तर प्रदेश, बी है उड़ीसा, सी है बिहार और डी है महाराष्ट्र। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A Uttar Pradesh. IFFCO ने उत्तर प्रदेश के आंवला बरेली में दूसरा ऑक्सीजन प्लांट लगाने की अनुमति दे दी है। यह प्लांट प्रति घंटा 130 क्यूबिक मीटर ऑक्सीजन का उत्पादन करेगा तथा यह ऑटोमेटिक सिलेंडर फिलिंग प्लांट होगा। प्लांट आगामी 30 मई से शुरू हो जाएगा। इफ्को के मुताबिक उसके अन्य दो ऑक्सीजन प्लांट फूलपुर यानी उत्तर प्रदेश में और पारादीप उड़ीसा में निर्मित हो रहे हैं। तो दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि जो इफ्को है उसका उत्तर प्रदेश में दूसरा ऑक्सीजन प्लांट कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो उत्तर प्रदेश के आंवला जो कि बरेली में पड़ता है वहाँ पर स्थापित किया जाएगा। और पहला जो ऑक्सीजन प्लांट है वो कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो वो आपको ध्यान रखना है, वो उत्तर प्रदेश के फूलपुर में स्थापित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, एसजीपीजीआई संस्थान की न्यूरोलॉजिस्ट ने स्थापित की डीप ब्रेन स्टिमुलेशन तकनीक, यह संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर ए है आगरा, बी है लखनऊ, सी है कानपुर और डी है झांसी। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B Lucknow. Sanjay Gandhi PGI की न्यूरोलॉजिस्ट प्रोफेसर रुचिका टंडन ने संस्थान के न्यूरोसर्जरी, रेडियोलॉजी व एनेस्थीसिया विभाग की मदद से यह तकनीक स्थापित की। विश्व पार्किंसन जागरूकता दिवस यानी 11 अप्रैल को अवसर पर उन्होंने इस तकनीकी और रोग के इलाज के बारे में जानकारी दी। पार्किंसन तंत्रिका तंत्र की बीमारी है जिसमें अंगों में कंपन शुरू हो जाता है। काफ़ी लोगों में दवा से कंपन नियंत्रित किया जाता है, लेकिन जब दवा काम नहीं करती तब डीप ब्रेन स्टिमुलेशन तकनीक कारगर होती है। अब दोस्तों, जो रुचिका टंडन है ये न्यूरोलॉजिस्ट हैं और संजय गांधी पीजीआई ये संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो आपको ध्यान रखना है ये लखनऊ में स्थित है। अब दोस्तों, इसका पूरा नाम क्या है? तो आपको ध्यान रखना है S G P G I M S, ये इसका पूरा नाम है। अब इसका पूरा फुल फॉर्म क्या होगा, तो ध्यान रखना है Sanjay Gandhi post graduate institute of medical sciences, ये इसका पूरा नाम है। और ये कहाँ पर स्थित है, तो ये लखनऊ में स्थित है। ये भारत का एक उत्कृष्ट आयुर्विज्ञान संस्थान है और इसकी स्थापना कब हुई थी, तो उन्नीस सौ तिरासी में। आपको ध्यान रखना है उन्नीस सौ तिरासी में इस संस्थान की स्थापना की गई थी। और दोस्तों ये जो न्यूरोलॉजिस्ट प्रोफेसर रुचिका टंडन है, इनके मुताबिक देश में हर साल 10 लाख लोग इस बीमारी से पीड़ित होते हैं और ये जो बीमारी है पार्किंसन मस्तिष्क में डोपामाइन की कमी के कारण होती है। इससे होता क्या है कि मस्तिष्क में जो न्यूरॉन्स हैं उसके बीच संचार कम हो जाता है और न्यूरॉन्स का काम क्या होता है, तो ये आपस में मिलकर अंगों को ज़रूरत के अनुसार काम करने के लिए गति देते हैं, लेकिन संपर्क खत्म होने के कारण अंगों पर नियंत्रण खत्म हो जाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि ये जो बीमारी है पार्किंसन, इसके लिए अब एक तकनीकी खोजी गई है और तकनीकी कौन सी है, तो आपको ध्यान रखना है कि डीप ब्रेन स्टिमुलेशन तकनीकी खोजी गई है। अगला क्वेश्चन है, भारत ने निम्नलिखित में से किस देश के साथ समुद्री पर्यावरण से संबंधित समझौते पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शन नंबर ए है जापान, बी है रूस, सी है जर्मनी और डी है थाईलैंड। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C Germany. Bharat ने जर्मनी के साथ समुद्री पर्यावरण से संबंधित समझौतों पर हस्ताक्षर किया है। भारत सरकार के आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने इस समझौते पर हस्ताक्षर किया है। इसका शीर्षक है समुद्री वातावरण में प्रवेश करने वाले प्लास्टिक से जुड़े शहर। इस वर्चुअल कार्यक्रम में उत्तर प्रदेश, केरल, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के राज्य सरकारों तथा कार्यान्वयन शहरों कानपुर, कोच्चि और पोर्ट ब्लेयर के प्रतिनिधि भी शामिल हुए। यह समझौता स्वच्छ भारत मिशन शहरी के उद्देश्य को पूरा करने में मदद करेगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि ये जो जर्मनी के साथ समुद्री पर्यावरण से संबंधित समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए हैं, तो इस वर्चुअल कार्यक्रम में कौन-कौन से राज्य शामिल हुए, तो आपको ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश, केरल एवं अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो राज्य हैं वो इसमें शामिल हुए। और अगर शहरों की बात करें तो इसके कार्यान्वयन के लिए कानपुर, कोच्चि और पोर्ट ब्लेयर के प्रतिनिधि शामिल हुए थे। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है 22 अप्रैल, बी है 23 अप्रैल, सी है 24 अप्रैल और डी है 25 अप्रैल। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी 24 अप्रैल।
24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। इस दिन पंचायत नेताओं द्वारा किए गए कार्यों को मान्यता दी जाती है और उनकी सराहना की जाती है। उन्नीस सौ तिरानवे में तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन पंचायती राज्य व्यवस्था को संस्थागत बनाने के लिए लागू हुआ था। पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने 2010 में पहला राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस घोषित किया था। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि प्रतिवर्ष 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस के रूप में मनाया जाता है और इसकी घोषणा कब की गई थी? तो 2010 में पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने इस दिवस की घोषणा की थी। अब दोस्तों पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित कई क्वेश्चन हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। सबसे पहले तो ये कि जो पंचायती राज व्यवस्था है ये भारत में कब लागू की गई थी? तो आपको ध्यान रखना है कि पहली बार जो पंचायती राज व्यवस्था है वो दो अक्टूबर, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को लागू की गई थी। अब ये सबसे पहले कहाँ पर लागू की गई थी? तो राजस्थान के नागौर जिले में इसे सबसे पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लागू किया गया था। ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों जो तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इससे संबंधित कई क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसके बारे में जानते हैं। जो तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन है ये कब हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में। अब दोस्तों इसके तहत हुआ क्या था कि इस संशोधन के द्वारा पंचायती राज्य व्यवस्था को संवैधानिक मान्यता मिली थी और इसके तहत संविधान के, संविधान में एक भाग 9 जोड़ा गया था। कौन सा भाग? तो भाग 9 इसके तहत जोड़ा गया था और इसके साथ ही अनुच्छेद 243 से 243 ओ तक जो अनुच्छेद हैं वो जोड़े गए थे और 11वीं अनुसूची जो है वो भी जोड़ी गई थी। तो आपको ध्यान रखना है कि जो तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन है इसके तहत भारतीय संविधान में भाग 9 जोड़ा गया, अनुच्छेद 243 से 243 ओ तक जोड़ा गया और 11वीं अनुसूची जोड़ी गई। अब दोस्तों जो 11वीं अनुसूची है इसमें जो पंचायती राज्य व्यवस्था से संबंधित कितने कार्य जोड़े गए, तो ये आपको ध्यान रखना है कि 29 कार्यों का 11वीं अनुसूची में वर्णन किया गया है। तो ये सारे क्वेश्चन पंचायती राज्य व्यवस्था से संबंधित कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आपको अच्छे से ध्यान रखना है। सबसे पहला तो ये कि पंचायती राज व्यवस्था कब लागू की गई, तो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई। और जो तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन है ये कब हुआ, तो उन्नीस सौ तिरानवे में। और इस संवैधानिक संशोधन से हुआ क्या था, तो पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक मान्यता मिली थी। और दोस्तों सबसे पहले जो पंचायती राज व्यवस्था है वो कब लागू की गई थी, कहाँ पर लागू की गई थी, तो राजस्थान के नागौर जिले में इसे लागू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कोविड 19 मामलों में उछाल के बाद जापान ने 25 अप्रैल 2021 से निम्न में से किन शहरों में आपातकाल की स्थिति घोषित कर दी है? ऑप्शन नंबर ए है टोक्यो, बी है ओसाका, सी है क्योटो और डी है एक, दो और तीन सभी। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, एक, दो, तीन सभी। हाल ही में कोविड 19 मामलों में उछाल के बाद जापान ने 25 अप्रैल 2021 से टोक्यो, ओसाका, क्योटो और ह्योगो में आपातकाल की स्थिति घोषित कर दी है। 11 मई 2021 तक आपातकाल की घोषणा करते हुए प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा ने सूचित किया है कि आपातकाल का उद्देश्य छोटा और गहन होना है। यह जापान की गोल्डन वीक की छुट्टियों के दौरान लोगों को यात्रा करने और वायरस फैलाने से रोकने के लिए है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जापान ने 25 अप्रैल 2021 से टोक्यो, ओसाका, क्योटो और ह्योगो में आपातकाल की स्थिति घोषित कर दी है। और कब तक की गई तो आपको ध्यान रखना है 11 मई 2021 तक आपातकाल की घोषणा की गई है। अगला क्वेश्चन है, नासा और एलन मस्क की वाणिज्यिक रॉकेट कंपनी स्पेस एक्स ने 23 अप्रैल 2021 को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन की उड़ान पर कितने अंतरिक्ष यात्रियों की टीम भेजी? ऑप्शन नंबर ए है दो, बी है तीन, सी है चार और डी है पाँच। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी चार। नासा और एलन मस्क की वाणिज्यिक रॉकेट कंपनी स्पेस एक्स ने 23 अप्रैल 2021 को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन की उड़ान पर एक नई चार अंतरिक्ष यात्री टीम भेजी। यह ऐसा पहला चालक दल है जिसे पिछले अंतरिक्ष यान से पुनर्नवीनीकरण के लिए रॉकेट बूस्टर से कक्षा में प्रक्षेपित किया गया है। कंपनी का crew dragon capsule Endeavour Florida से एक स्पेस एक्स फॉल्कन 9 रॉकेट पर आकाश में गया। एलन मस्क की कंपनी ने एक साल के भीतर तीसरी बार मानव युक्त अंतरिक्ष यान को अंतरिक्ष में भेजा है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि जो अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी है नासा और एलन मस्क की जो रॉकेट कंपनी है स्पेस एक्स, उसने मिलकर के 23 अप्रैल 2021 को अंतरिक्ष में एक टीम भेजी है। अब जो ये टीम है ये किससे भेजी गई है तो आपको ध्यान रखना है कि जो रॉकेट है फाल्कन 9 उससे इसे भेजा गया है। और ये जो चार अंतरिक्ष यात्री हैं ये गए किसमें है तो आपको ध्यान रखना है क्रू ड्रैगन कैप्सूल है उसमें ये गए हैं। अब ये जो क्रू ड्रैगन कैप्सूल है इसे कौन ले गया है तो फाल्कन 9 रॉकेट इसे अंतरिक्ष में ले गया है। अब दोस्तों यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं ये हैं चार अंतरिक्ष यात्री जो कि अंतरिक्ष में भेजे गए हैं। और इस इमेज में आप देख सकते हैं ये है कैप्सूल जिसमें कि ये जो चार अंतरिक्ष यात्री हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैठ कर के ये गए हुए हैं। और जो ये कैप्सूल है इसे लेकर कौन गया है तो फाल्कन 9 रॉकेट ये इसे लेकर के अंतरिक्ष में गया है।
अगला क्वेश्चन है, न्यायमूर्ति नथालपति वेंकट रमना ने अप्रैल 2021 में भारत के कौन से मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली? ऑप्शन नंबर ए है सैंतालीसवें, बी है अड़तालीसवें, सी है उनचासवें और डी है पचासवें। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में। न्यायमूर्ति नथालपति वेंकट रमना यानी एन वी रमना ने 24 अप्रैल 2021 को भारत के 48वें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने राष्ट्रपति भवन में आयोजित एक संक्षिप्त समारोह में उन्हें पद की शपथ दिलाई। उन्होंने न्यायमूर्ति शरद अरविंद बोबड़े की जगह ली, जिन्होंने 23 अप्रैल 2021 को कार्यकाल छोड़ दिया था। न्यायमूर्ति रमना का मुख्य न्यायाधीश के रूप में लगभग 16 महीने का कार्यकाल होगा। तो दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि भारत के जो मुख्य न्यायाधीश हैं अब वो कौन हो गए हैं, तो नथालपति वेंकट रमना यानी एन वी रमना ये मुख्य न्यायाधीश के तौर पर नियुक्त किए गए हैं। और ये कौन से नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं, तो ये अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश होंगे, ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं, ये हैं मुख्य न्यायाधीश एन वी रमना। अगला क्वेश्चन है, अप्रैल 2021 में स्वामित्व योजना के तहत ई संपत्ति कार्ड के वितरण का शुभारंभ किसने किया? ऑप्शन नंबर ए है श्री रामनाथ कोविंद, बी है श्री नरेंद्र मोदी, सी है श्री अमित शाह और डी है श्री एम वेंकैया नायडू। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Shri Narendra Modi. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 24 अप्रैल 2021 को स्वामित्व योजना के तहत ई संपत्ति कार्ड के वितरण का शुभारंभ किया। एक आभासी आयोजन में 4 लाख से अधिक संपत्ति मालिकों को उनके ई संपत्ति कार्ड दिए गए। स्वामित्व योजना को 24 अप्रैल 2020 को प्रधानमंत्री मोदी द्वारा एक सामाजिक आर्थिक रूप से सशक्त और आत्मनिर्भर ग्रामीण भारत को बढ़ावा देने के लिए शुरू किया गया था। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि ये जो स्वामित्व योजना है इसे शुरू कब किया गया था, तो 24 अप्रैल 2020 को इसे शुरू किया गया था। और अब 24 अप्रैल 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वामित्व योजना के तहत ई संपत्ति कार्ड जो है वितरण शुभारंभ किया। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना किस मंत्रालय के अंतर्गत आती है? ऑप्शन नंबर ए है उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय, बी है कृषि और ग्रामीण उद्योग मंत्रालय, सी है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय और डी है गृह मंत्रालय। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय। यहाँ पर दोस्तों विवरण नहीं होगा, वितरण है यहाँ पे।
प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना का संचालन भारत सरकार का उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय करता है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने राज्यों के साथ वार्ता कर प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत आने वाले 80 करोड़ लाभार्थियों को अगले दो महीने यानी मई और जून तक निःशुल्क खाद्यान्न देने की घोषणा की है। योजना में प्रति व्यक्ति पाँच किलो खाद्यान्न दिया जाएगा। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना की शुरुआत पिछले साल हुई थी, जो नवंबर 2020 तक लगातार चली थी। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण जो योजना है इसके अंतर्गत 80 करोड़ लाभार्थियों को अगले दो महीने तक यानी मई और जून तक निःशुल्क खाद्यान्न दिया जाएगा। और कितना, तो प्रति व्यक्ति पाँच किलो खाद्यान्न दिया जाता है। और ये जो योजना है ये किस विभाग के अंतर्गत आती है, तो आपको ध्यान रखना है उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय जो है इस योजना का संचालन करता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसी ट्विटर ने डायरेक्टर ऑफ इंजीनियरिंग के रूप में नियुक्त किया है? ऑप्शन नंबर ए है एच एन ठाकुर, बी है अपूर्वा दलाल, सी है नीलम कुमार और डी है सुकृति लखी। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B Apoorva Dalal. Twitter ने अपूर्वा दलाल को डायरेक्टर ऑफ इंजीनियरिंग नियुक्त किया है। वे इससे पहले राइड हेलिंग ऐप उबर में बेंगलुरु से बाहर इंजीनियरिंग साइट लीड थे। वे देश में ट्विटर की इंजीनियरिंग टीम के सबसे वरिष्ठ सदस्य होंगे। दलाल के पास उबर, गूगल और ईबे जैसी वैश्विक संगठनों में दो दशकों का इंजीनियरिंग अनुभव है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि ट्विटर के डायरेक्टर ऑफ इंजीनियरिंग के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो अपूर्वा दलाल को नियुक्त किया गया है। अब दोस्तों ये जो ट्विटर है इसकी स्थापना कब हुई थी, तो आपको ध्यान रखना है 21 मार्च। कब हुई थी? 21 मार्च 2006 को इसकी स्थापना हुई थी। और कहाँ पर हुई थी, तो सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया, संयुक्त राज्य अमेरिका में इसकी स्थापना की गई थी। तो दोस्तों ये थे 26 अप्रैल से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं पिछले वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था, निम्न में से कौन सा खिलाड़ी आईपीएल में 6000 रन बनाने वाला पहला बल्लेबाज बन गया है? इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर ए था, विराट कोहली, और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब दिए। और मैं फिर से कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग उसका आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन, हाल ही में राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने यूपी में कितने निजी विश्वविद्यालय के संचालन के लिए अध्यादेश जारी किया है? ऑप्शन नंबर ए है दो, बी है तीन, सी है चार और डी है पाँच। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और दोस्तों कोशिश किया करें कि क्वेश्चन का आंसर आप डिटेल में दें, क्योंकि जितना डिटेल में आप क्वेश्चन का आंसर करेंगे तो उतना ही अच्छे से आपको क्वेश्चन याद होगा। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को डेली देखने की हैबिट बनाइए, तभी आप निश्चित रूप से उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स में करंट अफेयर से संबंधित सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.